Guys welcome to HS TechZone. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं यहां पर MIUI 12.5 के बारे में कि ये कब तक आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है और यहां पर क्या इसका जो टोटल जो प्लेबैक वगैरह चल रहा है भाई, कब तक इसका मतलब कि शेड्यूल वगैरह आने वाला है और ये कब आपको आपके डिवाइस मिलेगा। तो यहाँ पर जितने भी जो न्यूज़ वगैरह है, कौन सच है क्या झूठ है, तो ये सभी चीज़ें मैं आज की इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों करते हैं यहाँ पर वीडियो की शुरुआत। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में पास वाली नोटिफिकेशन बेल के आइकन पर क्लिक कर देना है ताकि आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाए हमारी किसी भी नई वीडियो की। इसके अलावा दोस्तों आप हमारे Telegram के चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों जैसे कोई भी अपडेट आता है तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं सबसे पहले प्रोवाइड कर देता हूँ। इसका जो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अब दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर MIUI 12 के बारे में, तो भाई आप सभी जानते हैं जो MIUI 12 है ये चाइना के अंदर इसके जो अपडेट्स आने स्टार्ट हो चुके हैं, चाहे बीटा के हो चाहे स्टेबल के हो। अब बात करते हैं भाई पूरी न्यूज़ की कि इंडिया में कब तक देखने को मिलेगा और क्या यहाँ पर रहने वाला है। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, ये है रेडमी इंडिया का ट्वीट और यहाँ पर एक डिवाइस लॉन्च होने वाला है जिसकी उम्मीद लगाई जा रही है कि ये Redmi Note 10s होगा। और यहाँ पर इन्होंने बताया कि इसमें आपको जो MIUI 12.5 का अपडेट मिलेगा, मतलब कि MIUI 12.5 पर ही ये रन होने वाला है। और इससे एक और उम्मीद लगाई जा रही है कि बहुत ही जल्दी जो MIUI 12.5 है ये इंडिया के अंदर भी लॉन्च हो जाएगा और जैसे ही लॉन्च हो जाएगा वैसे ही आपको ये मिलना स्टार्ट हो जाएगा अराउंड दो मंथ के बाद से। अब अगर बात करते हैं यहाँ पर टेस्टिंग के बारे में, तो भाई यहाँ पर जो MIUI 12.5 की टेस्टिंग हो रही है ये चाइना के अंदर पूरी चल रही है और यहाँ पर जो इंटरनल टेस्टिंग हो चुकी है कुछ डिवाइसों के लिए रिलीज भी हो चुका है। अब बात करते हैं कि भाई किन किन डिवाइसों के लिए इंटरनल टेस्टिंग चल रही है और किन डिवाइसों के लिए जो अपडेट यहाँ पर आ चुका है। ये दोस्तों बता दूं ये बिल्कुल लेटेस्ट लिस्ट है जो 1 मई 2021 पर बेस्ड है और ये चाइनीज लिस्ट है। ये लिस्ट चाइना की बेशक है, इसका इंडिया पर पूरा इम्पैक्ट पड़ने वाला है। इंडिया पर भी उसी हिसाब से अपडेट्स आते हैं जिस प्रकार से चाइना में आते हैं। यहाँ पर केवल 19-20 का ही फर्क देखने को मिलता है। अगर बात करते हैं यहाँ पर डिवाइसेस के बारे में, तो यहाँ पर आता है सबसे पहले device in internal stable beta testing, कि वो डिवाइस जो इंटरनल स्टेबल बीटा टेस्टिंग पर है, तो यहाँ पर आ जाता है MI 11 Lite four G five G, उसके बाद में MI 10 Lite, MI 10 Lite Zoom Youth Edition वाले, MI 10T, 10T Pro, Redmi K30S Ultra, MI Note 10, Note 10 Pro Lite, CC 9 Pro, MI 9 Pro 5G, 90 Pro, MI 90, Redmi K20, MI 9 Lite, MI CC 9E, MI 8 SC, 8 Lite, 8 Pro, 8 UD, 8 EE, उसके बाद में MI Max 3, उसके बाद में Redmi 10X, Redmi 10X Pro, Redmi 10X 5G।
उसके बाद में यहाँ पर आ जाता है Redmi K thirty, Redmi K thirty Ultra, Redmi K thirty five G, Redmi K thirty i five G, Redmi Note ten Pro, Redmi Note nine Pro five G, Redmi Note nine T, Redmi Note nine, Redmi Note nine S, Redmi Note eight, Redmi Note eight Pro, Redmi Note seven, Redmi Note seven Pro, Poco X three और Poco X three N F C. इन जो डिवाइसों के लिए इंटरनल टेस्टिंग चल रही है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे जो इंडिया के डिवाइस भी शामिल हैं, जिन्हें यहाँ पर जो इंटरनल टेस्टिंग स्टार्ट होने के बाद में जब इंडिया में ये MIUI 12.5 लॉन्च होगा तो उसके बाद में जो अपडेट्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे बहुत ही जल्दी। अब उसके बाद में आते हैं वो डिवाइस जिनके लिए यहाँ पर जो इंटरनल स्टेबल रिलीज, अ, बिल्ड है वो रिलीज कर दी गई है। तो यहाँ पर जो MI 11 ग्लोबल, उसके बाद में यूरोप वाला, उसके बाद में MI 9 और Redmi K20 Pro, इन डिवाइसों के लिए जो इंटरनल स्टेबल है वो रिलीज कर चुके हैं चाइना, वो रिलीज कर चुके हैं चाइना वाले पहले ही। अब उसके बाद में अगर बात करते हैं रिलीज डिवाइस के बारे में, तो यहाँ पर जो MI nine S C, M I C C nine, M I C C nine में तो MI eleven, MI eleven Pro, MI eleven Ultra, MI ten, ten Pro, ten Ultra, Redmi K forty gaming, Redmi K forty Pro, Redmi K forty Pro plus, Redmi K forty, Redmi K thirty S Ultra, Redmi Note nine five G, Redmi Note ten S. तो इनके लिए जो पहले ही MIUI 12.5 लॉन्च हो चुका है। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो के पहले ही बताया था कि जो इंडिया के अंदर Redmi Note 10s लॉन्च होने वाला है उसमें आपको पहले से ही MIUI 12.5 देखने को मिलेगा। तो भाई जब पहले ही उसके लिए लॉन्च हो चुका है तो आपको अपडेट तो उसमें पहले से ही मिलेगा देखने को। तो इसी प्रकार से सेम जो चाइना के अंदर पहले जो अपडेट्स आ जाते हैं वही सेम जो आपको इंडिया के अंदर अपडेट्स देखने को मिलते हैं। अब ये यहाँ पर बाकी कुछ इन्होंने शर्तें वर्तें बताई गई हैं, वो बात अलग हो जाती हैं। ये तो यहाँ पर पूरी लिस्ट। अब बात करते हैं इंडिया के बारे में कि भाई इंडिया का क्या प्लान है। तो दोस्तों मैं बता दूं, फिलहाल चाइना के अंदर ये अपडेट्स रोल आउट हो रहे हैं। पहले इंडिया के अंदर जैसे ये लॉन्च हो जाएगा उसके बाद में जो अपडेट्स हैं वो आपको मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। अब दोस्तों मिलने कब से स्टार्ट होंगे तो मैं आपको बता दूं अराउंड एक से डेढ़ महीना लगेगा अभी, और उसके बाद में जो आपको अपडेट्स देखने को मिलने स्टार्ट हो जाएंगे MIUI 12.5 के। अब अपडेट किन लोगों को मिलेगा तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए 3 से लेकर 4 अलग-अलग बैच रहने वाले हैं, जिसके लिए मैं बहुत ही जल्दी वीडियो बना कर लेके आऊँगा और सभी डिवाइसों को मैं यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। लगातार अब मेरी वीडियोस आने वाली है, मैं बताऊंगा कि इस डिवाइस को कब तक जो अपडेट देखने को मिलेगा। तो इसलिए दोस्तों आपने चैनल सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको पता चल जाए कि आपके डिवाइस के लिए कब तक अपडेट आने वाला है। यहाँ पर मैं पूरी सीरीज लेकर आने वाला हूँ MIUI 12.5 के बारे में, क्योंकि दोस्तों अब जो अपडेट्स आने स्टार्ट हो जाएंगे तो उससे पहले पहले मैं सभी डिवाइसों को क्लियर कर दूंगा। तो फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में ये थी इन्फॉर्मेशन। अब मिलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका दिन शुभ रहे।